Hello friends, welcome to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं हरे धनिया की चटनी, जो कि सर्दियों के मौसम में बहुत ही इजीली अवेलेबल होता है और फ्रेश भी होता है। तो चलिए अब बनाते हैं धनिया की चटनी। इसके लिए मैंने दो टमाटर लिए हैं, लहसुन लिया है, अदरक लिया है और हरी मिर्ची ली है। आप ये सब चीज़ें अपने स्वाद के अकॉर्डिंग ले सकती हैं। खट्टा ज़्यादा रखना चाहती हैं तो टमाटर ज़्यादा ले लीजिए, मिर्ची ज़्यादा करना चाहती हैं तो मिर्ची ज़्यादा ले लीजिए। अब उसके लिए सबसे पहले मैंने टमाटर को जो है गैस पे भून लिया है। वो मैंने इसलिए इसको भूना है क्योंकि भूनने के बाद इसका जो फ्लेवर आता है चटनी में बहुत ही टेस्टी आता है। तो इसके छिलके भी जो ऊपर के होते हैं वो बहुत ही ईजिली निकल जाते हैं। जस्ट जब ये पूरी तरह से भुन जाएगा, यानी कि ये ऊपर का छिलका ब्लैक हो जाएगा, तो आप जल्दी से इसको पानी में डाल दीजिएगा। पानी में डालते ही इसके जो छिलके हैं वो बहुत ही ईजिली उतर जाते हैं। तो देखिए ये मैंने कितने अच्छे से भून लिया है। इसको भूनने के बाद इसके जो है ऊपर के छिलके आप उतार लीजिए और फिर आप इसको ग्राइंडर में डालिए। एज़ इट इज़ अगर आप डालना चाहते हैं तो एज़ इट इज़ भी डाल सकते हैं। इसको काटने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये बहुत ही सॉफ्ट हो गया होता है भूनने के बाद, तो काटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मैंने लहसुन अदरक छील के इसमें डाल लिया था, टमाटर भी डाल लिया है और इसके बाद सिर्फ धनिया डालना है और नमक डालना है। फिर मैं इसको मिक्सर में ग्राइंड कर लूँगी और ये बहुत ईजीली बन जाएगी। इसमें अगर आप थोड़ा सा पानी ऐड करना चाहते हैं ग्राइंड करने के लिए तो आप कर सकते हैं। नींबू ऐड करना चाहते हैं तो आप नींबू भी ऐड कर सकते हैं। तो देखिए मैंने इसमें धनिया काट के डाल लिया था, ज़्यादा फाइनली चॉप नहीं किया है, बड़ा बड़ा काट लिया था और इसमें मैंने नमक डाल दिया है। बस अब इसको मैं ग्राइंड करूँगी और जो मेरी हरे धनिया की चटनी है वो रेडी हो जाएगी। सर्दियों के मौसम में ये चटनी बहुत ही टेस्टी लगती है। तो ये देखिए ये चटनी हमारी रेडी हो गई है। इसका कलर कितना अच्छा आया है। इसमें आप नींबू ऐड करना चाहते हैं तो आप नींबू ऐड कीजिए, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देगी आपको। प्याज के साथ खाइए, मूली के साथ खाइए, समोसे के साथ खा सकते हैं आप। हाँ, कोई भी स्नैक आप सर्दियों में लोग यूजुअली शाम को बना के खाते हैं, बना के रख लीजिए, एक दो दिन तक ये फ्रेश रहेगी फ्रिज में अगर आप रखते हैं तो। तो देखिए इसका कलर कितना।